बिहार के superstar khesari lal yadav एक हरियाणवी सॉन्ग में दिख गए, इसलिए हरियाणा में बवाल हो गया। बवाल इतना ज्यादा बढ़ गया कि उस गाना को गाने वाले गायक पे जानलेवा हमला हो गया और अंततः उस गाना को डिलीट करना पड़ा। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। और सवाल यहाँ पे उठता है कि आखिर कितना सहना पड़ेगा बिहारियों को, आखिर कितना झेलेगा बिहारी। लगातार आप बिहारियों का अपमान होते हुए देख रहे होंगे। पिछले बार आप एक वीडियो देखे थे जिसमें एक महिला बिहारियों को गाली देते हुए नजर आ रही थी। मुंबई में सुशांत सिंह राजपूत के साथ में जो कुछ हुआ वो सब आप लोग भूले नहीं होंगे। और एक बार फिर से एक हरियाणवी सॉन्ग में khesari lal yadav के दिख जाने के बाद से बवाल शुरू हो गया और वो बवाल इतना ज्यादा बढ़ गया कि आखिरकार उस कंपनी को वो गाना डिलीट करना पड़ा। और तो और उस गाना को गाने वाले गायक vishwajeet chaudhary पे जानलेवा हमला भी हो गया। जी हाँ, vishwajeet chaudhary ने एक इंटरव्यू में बताया कि उन पे इसलिए हमला हो गया है क्योंकि उनके गाना में khesari दिख रहे थे। आप उनके इस क्लिप को देखिए।
वो घने इशू आ गए थे। khesari का इशू भी था कि भाई khesari वहाँ पे बॉन्ड है, ये है, वो है, मतलब उन।
अब जरा आप ये बता दीजिए कि khesari lal yadav की गलती क्या थी, क्या गुनाह कर दिया था khesari lal yadav ने कि उनके गाने को डिलीट करवाना पड़ गया। और तो और ये गाना जिस गायक ने गाया था उस गायक पे जानलेवा हमला तक करना पड़ गया। यही गलती है khesari lal yadav की कि उन्होंने बिहार में जन्म लिया था। यही गलती है khesari lal yadav की कि उन्होंने एक गरीबी से उठ के इस मुकाम पे आ गए हैं वो। यही गलती थी उनकी कि लिट्टी चोखा के एक छोटे से दुकान से आज बिहार के superstar बन गए हैं। क्या गलती थी भैया उनकी? और सवाल बिहारियों से भी होगा कि आखिर कब तक झेलेंगे हम लोग, आखिर कब तक अपमान सहेंगे हम लोग, आखिर कब तक लज्जित होते रहेंगे हम लोग। आपने देखा कि पिछले दिनों एक महिला का वीडियो वायरल हुआ, महिला खुलेआम बिहारियों को गाली दे रही थी। आपको ये भी याद होगा कि बिहार के लाल सुशांत सिंह राजपूत के साथ में क्या हुआ। मुझे पूरा भरोसा है कि आप उस घटना को भी अभी तक नहीं भूले होंगे। और एक बार फिर से बस इसलिए कि बिहार का superstar हरियाणवी इंडस्ट्री में जाके काम कर रहा है, इसलिए वहां पे बवाल हो जाता है और उस गाने को डिलीट करवा दिया जाता है। ये बिहार का अपमान नहीं तो और क्या है। ऐसी स्थिति में हम तमाम बिहारी khesari lal yadav के साथ खड़े हैं, तमाम तरह के आपसी मतभेद को भूल के khesari lal yadav के साथ खड़े हैं। ये संकल्प इस वीडियो में हम लेते हैं। और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि ऐसी स्थिति में khesari lal yadav के साथ में आप खड़े हैं या नहीं हैं, और इस पूरे घटनाक्रम के बारे में आप क्या सोचते हैं। क्या हरियाणवी इंडस्ट्री में एक गाना की वजह से, khesari lal yadav के होने की वजह से पूरा बवाल हो जाता है, जानलेवा हमला तक करना पड़ जाता है, गाना को डिलीट करवाना तक पड़ जाता है? इस पे आप क्या सोचते हैं वो जरूर बताएं और इस वीडियो को शेयर करके हर एक भोजपुरी के दर्शक तक पहुंचा दीजिएगा और बता दीजिएगा कि देखिए भोजपुरी के दर्शक लोग, आप लोग आपस में भिड़ते रहिए और आपके superstar के साथ दूसरे राज्य में क्या हो रहा है। धन्यवाद रहेगा वीडियो यहाँ तक देखने के लिए। कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।